हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है। देखिए आज मैं आपको बहुत सुंदर बाजू का डिज़ाइन बताऊंगी और जोड़ने का भी तरीका बताऊंगी कि ब्लाउज में कैसे परफेक्ट फिटिंग दिया जाता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम अस्तर वाला कपड़ा लेंगे। कपड़ा देखिए ऐसे डबल फोल्ड में है। इसका लंबाई ऐसे चार इंच है। यहाँ मोड़ करके हम चार फोल्ड में कर देंगे। यहाँ से साढ़े आठ इंच का लंबाई लेंगे, चौड़ाई लेंगे फ्रेंड्स। चार इंच का लंबाई है, आठ इंच का चौड़ाई है। और यहाँ देखिए साढ़े तीन इंच पे मार्क लगाएंगे, छोटा बाजू बनाएंगे। डेढ़ इंच कपड़ा कम कर देंगे दूसरे साइड और ऐसे मार्क लगा लेंगे। एक इंच सिलाई मार्जिन है। यहाँ पर परफेक्ट फिटिंग साढ़े छः इंच का है। ऐसे करके कट कर देना है बाजू को। अब इसे दोनों को अलग कर देना है। पिन निकाल करके बीच में थोड़ा जॉइंट है, इसे भी कट कर देंगे। देखिए दोनों रेडी हो गया। इसे हम एक बाजू को ऐसे मोड़ लेंगे। डिज़ाइन बता रही हूँ फ्रेंड्स, बीच में मार्क लगा लेना है। यहाँ पर देखिए सवा एक इंच का, यहाँ पे सवा एक इंच का मार्क लगाएंगे, लंबाई दो इंच का, और ऐसे करके तिरछा मार्क कर देंगे। देखिए अब इसे डबल ऐसे करके दोनों तरफ मिला लेंगे। देखिए ऐसे। इसी तरह दूसरे को इसके ऊपर ऐसे सेट करके दोनों तरफ बरोबर मार्क मिला लेंगे। यदि आपको डिज़ाइन पसंद आएगा तो फ्रेंड्स, यदि आप फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और देखिए ये नेट वाला ब्लाउज है और ब्लाउज पीस भी है, तो दोनों को सेट कर देना है और अस्तर के बीच में ऐसे रख देना है नेट को। चाहें तो आप बिना नेट के भी बना सकते हैं blouse डिज़ाइन। तो ऐसे पिन से सेट कर देना है, दोनों बाजू को रेडी कर देना है। तो जो डिज़ाइन है उसके बाहर साइड में हम सिलाई लगाएंगे, जहाँ मार्क है उस पर हम कटिंग करेंगे। तो दो पॉइंट कपड़ा पकड़ कर के सिलाई किया जाता है। तो ऐसे कर लेना है, मार्क पर कटिंग कर देंगे। इसी तरह दूसरे साइड भी हम दूसरे बाजू को भी हम ऐसे सेट कर लेंगे।
देखिए ऐसे कट करके कपड़ा निकाल देना है। छोटा छोटा कट्स लगाना है, ऐसे कट्स लगाना है कि सिलाई न कटे। और इसे आप सीध करेंगे तो बहुत फिनिशिंग के साथ सीध होगा। पिन निकाल कर ऐसे पलट कर सीध करेंगे। देखिए ऐसे। चाहें तो आप बिना नेट का भी ब्लाउज ये बना सकते हैं। इसमें तीन कपड़ा लगा है, एक अस्तर का और एक ब्लाउज पीस है लाइट वाला और एक नेट है। देखिए ऐसे चाप सिलाई लगा देंगे। दूसरे को भी ऐसे चाप सिलाई लगा देना है। और कॉर्नर को हम ऐसे अंदर के साइड मोड़ते हुए ऐसे एक लेवल में इसे मोड़ लेना है। चाहे तो आप पिन से सेट कर दीजिए या ऐसे सिल लीजिए। कॉर्नर को मोड़ते हुए दोनों बाजू को हम ऐसे सिल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बाजू बन के रेडी हो गया। तो चलिए इसे हम जोड़ना बताएंगे कि कैसे इसे ब्लाउज में फिट करेंगे। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है, देखिए इसमें भी डिज़ाइन है फ्रेंड्स। ये बैक पार्ट है। तो चलिए फ्रंट पार्ट को बैक पार्ट को हम सेट करते हैं। तो देखिए ऐसे सेट करना है। शोल्डर हम गले की ओर से एक लेवल का करेंगे और ऐसे लेवल मिलाते हुए हम सिलाई लगा देंगे। शोल्डर पे डबल सिलाई लगा लेना है। इसी तरह दूसरे साइड भी हम सिलाई लगा लेंगे। इसका वीडियो आपको फ्रंट और बैक को दोनों को देखना है तो मेरे चैनल में जा कर के देख लीजिएगा। देखिए दोनों को जोड़ करके बाजू को सेट करेंगे। तो बाजू हमारा देखिए ऐसे उल्टा रख देंगे। यहाँ पर तीन इंच का हम मार्क मिला करके पिन से सेट कर देना है। देखिए ऐसे। यहाँ देखिए जो फ्रंट पार्ट में आएगा बाजू, तो इसको हम थोड़ा सा ऐसे कट कर देंगे। इससे फिनिशिंग और अच्छा आता है फ्रेंड्स। और इसे हाथ से मिला लेंगे। देखिए, और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। यहीं से देखिए फिर डबल सिलाई लगा लेना है। इसी तरह दूसरे साइड भी हम सिलाई लगाएंगे।
मुझे उम्मीद है कि आप लोग के blouse डिजाइन ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर आल पर क्लिक कर दीजिएगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और सबसे पहले वीडियो आप देखें। इसी तरह दूसरे साइड भी बाजू को सेट कर लेना है और यहाँ फिनिशिंग देने के लिए हम तिरछा पट्टी कट करेंगे और इसे डबल करके जिस तरह हम यहाँ पर जो बाजू जोड़े हैं उसी तरह इस पर भी हम सिलाई लगा देंगे। और इसे अंदर के साइड हम मोड़ते हुए एक्स्ट्रा है उसे कट कर देना है और इसे अंदर के साइड हम मोड़ देंगे यहाँ पर और ऊपर से देखिए हम ऐसे मिला लेंगे और यहाँ पर देखिए धागा को हम अलग कर देंगे और ऐसे अंदर ला करके यहाँ पर ऊपर हम कॉर्नर पे चाप सिलाई लगा देंगे। इसी तरह दूसरे साइड भी हम बाजू जोड़ लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना आसानी से कितना छोटा और सुंदर बाजू बन के रेडी हो गया। पूरा मैं आपको ब्लाउज में जोड़ करके बताई हूँ फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए फिटिंग का मार्क लगा करके ऐसे मोड़ लेना है और देखिए यहाँ बीच में रख करके एक लेवल देख लेना है और यहाँ पिन से सेट कर देंगे। और यहाँ से देखिए हम बाजू एक लेवल में लेंगे, नीचे एक कॉर्नर निकल रहा है उसे हम ऐसे करके मिला करके सिलाई कर लेंगे। पहले एक आप कच्चा सिलाई यहाँ पर लगा लीजिए, उसके बाद से नापी लीजिएगा। दोनों साइड को ऐसे मिलाकर पिन से सेट कर देना है। और यहाँ हम नापने का तरीका बता रही हूँ। साढ़े छः इंच यहाँ पर लेंगे डबल कपड़ा और यहाँ से देखिए साढ़े आठ इंच पर लेंगे। बत्तीस और चौंतीस दोनों ब्लाउज इसमें रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर फिटिंग का मार्क लगा करके ऐसे सिलाई कर देना है। इसी तरह दूसरे साइड भी हम सिलाई कर लेंगे। चलिए आपको सीध करके दिखा रही हूँ कि कितना परफेक्ट फिटिंग और सिलाई दिख रहा है फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद। फिर मिलेंगे कुछ नया डिज़ाइन के साथ। Okay bye.